अज़के लेक्षर में हम क्लास एट से एक्सरसाइज 3.4 को डिसकस करें तो चलो बच्छो शुरू करते हैं एक्सरसाइज 3.4 को फैस्ट विशन फाइंड दा क्यूब ओफ दा फ्लोईं नमर्स हमें नीचे नमर गएके हैं उनका क्यूब फाइंड आउट कर अगर क्यूब में क्या होता है अगर किसी नमर की पावर अगर 3 कर देता हूं तो आप इस 2 को 3 टाइम मुल्टिप्लाई करेंगे 2 into 2 into 2 that is 8 या अगर 3 कर पाउर में 3 करता हूं तो 3 को आप 3 टाइम मुल्टिप्लाई करेंगे तो आपके सामने क्या जाएगा 27 तो बच्चो इसको ही हम क्यूब बोलते हैं अब इसको रीड़ कैसे करेंगे इसको रीड़ ऐसे करेंगे cube of 3 is 27 ठीक है इसको कैसे रीड़ करेंगे cube of 2 is 8 अब हम ए पोर्शन को लेते हैं ए पोर्शन में हमारे पास क्या है 6 अब आपको 6 का cube फाइंड आउट करना है तो हम 6 को 3 टाइम मल्टिप्लाई करेंगे 6 into 6 into 6 तो देखो कितना हैगा 6 is the 36 और 6 के साथ मल्टिप्लाई करेंगे तो 260 ठीक है यह ए पोर्शन कम्फिलिट हुआ अगर वो B पोर्शन पे आते हैं माइनस 4 का cube फाइंड आउट करना हम दे तो माइनस 4 को 3 टाइम मल्टिप्लाई कर देगे माइनस 4 into माइनस 4 तो देखो 4 को 4 के साथ मल्टिप्लाई करेंगे तो 16 16 को 4 के साथ मल्टिप्लाई करेंगे तो 64 अब देखो माइनस आ रहा है माइनस इंटो माइनस प्लस प्लस इन्टो माइनस आपका माइनस ठीक है आप बच्चों देखों सी पोर्शन के आते हैं सी पोर्शन में में दे रेखा है 11 11 का क्यूं फाइंड आउट करना तो 11 को 3 टाइम मल्टिप्लाई कर तो चीक है तो टाहिम करेंगे पता ही तो accused let mezel बंटन को 11 के साफ मल्तिप्लाई क्रेंगे तो वरन थी 3 वन है अब क्वोर्शन के माइनस सेवन का क्यूं तो माइनस सेवन इन्टू माइनस सेवन इन्टू माइनस सेवन तो इन तीनों को multiply करेंगे तीन बार minus आगया तो minus तो CDC बात आएगा और 7 into 7, 49, 49 into 7 3, 4, 3 ठीक है बच्चों अब हम इपोर्शन पे आते हैं इपोर्शन में क्या है minus 16 और इसका cube find out करना है तो minus 16 into minus 16 into minus 16 अब इन तीनों को multiply करेंगे तो minus तो आएगा 4, 0, 9, 6 ठीक है यह हमारा first question complete not it yes, second question में भी हमें state cube find out करना है तो चलों एपोर्शन को लेते हैं A में हमारे पास है 2 upon 5 इसका cube find out करना है इसको हम 3 time multiply कर देंगे 2 by 5 into 2 by 5 into 2 by 5 ठीक है अब 2 को 3 time multiply करेंगे कितना है करेंगे 2 to 4 to 8 8 और 5 को 3 time करेंगे तो 5 5 to 25 into 5 तो 1 hand at 25 अब देखो बी पोर्शन अब बी पोर्शन सेमी है यह बस minus लगा रहे खाएज में इसकी cube हमें find out करना है तो बच्चो concept यह कहता है कि जब आपके पास minus की power अगर old number आती है तो always उसका result minus होता है तो देखो minus की power 3 है 3 क्या है एक old number है तो minus आएगा और 2 by 5 की power 3 आपने पहले सोर कर रहे है तो minus 8 upon 125 ठीक है अब इसमें एक चीज़ और भी लिख सकते है minus की power अगर even number है ठीक है तो result always आपको positive मिलेगा ठीक है यह आपको यार रखना है अब बच्चों रेको C portion पे आते है C में देर खाएज जीरो तो 0 का Q करो चाई square करो कुछ भी करो 0 ही होता है अब D portion पे आते है D में है 3 by 7 इसका Q find out करना है तो 3 times multiply करें तो 3 by 7 into 3 by 7 into 3 by 7 अब एको 3 को 3 times multiply करेंगे तो 27 7 को 3 times multiply करेंगे तो 3, 4, 3 अब आते है E portion तो E में है देखो minus minus है तो minus है minus कट गया हमारे पास बच्चिया 5 upon 11 इसका Q करते हैं तो 3 times multiply करेंगे तो 5 upon 11 into 5 upon 11 into 5 upon 11 अब देखो बच्चो 5 को 3 times multiply करेंगे तो हमारे पास कितना है था 1, 2, 5 और 11 को 3 times multiply करेंगे तो 1, 3, 3, 1 तो बच्चो ये हमारे Qs number second complete not it या सिसेंट next question third लेते हैं third में बोला है which of the flowing numbers are the perfect tube निमिल में इसे कौन सा perfect tube number है तो इसेंट perfect tube number के लिए हम इनका prime factor करेंगे और 3-3 का pair बनाएंगे ठीक है तो सबसे पहले हम A portion को लेते हैं और इसके prime factor करते हैं तो A portion में मारे पास number है 2744 चीक है अब इसके हम prime factor कर लेते बच्चों इसमें 2 का divide लग जाएगा 236, 248, 236 फिर 7 का divide इसमें आदेगा 7, 4, 28 और 7, 9 जा 63 फिर 7 का divide 7 जा 49 फिर 7 में 7 का 1 pair अब देखो इसमें हम 3-3 का pair लेंगे तो 1 pair तो आपकी सामने यह आए एक pair आपकी सामने यह आए तो that means यह जो आपका number है वो 14 का cube है, ठीक है so 2744 is perfect cube of 40 ठीक है यह आपका A portion complete अब बच्वो बी portion पे आते हैं B portion में है minus 2197 तो minus पे एक बार छोड़ देते हैं 2197 अब रेको यह आपका 13 का डिवाइड देते हैं तो 13 में जा 13 13 चीख जा आपका 78 13 आइट जा 1170 फिर 13 का डिवाइड देगे 13 ताइम 13 में 13 का 1 ताइम तो इसमें एक पेर कम्प्लीट मिल रहा है 9 और 38 चीख जा 37 चा 24 अब भी 3 का डिवाइड चला देगा 10 2 और आपका 9 आप 3 का डिवाइड देते हैं 33 जान 9 4 अब 7 का 49 तो यह हो गया एक पेर तो कम्प्लीट यह है एक पेर कम्प्लीट यह है तो 730 21 तो यह 21 का परफेक्ट क्यूब है तो तो देर्फोर 9261 इस परफेक्ट क्योग ओव ट्वन टीव ठीक हो अब चुह हम आते हैं डी पॉर्शन पर डी पॉर्शन में क्या आपके पास 39304 तो इसके फैक्टर करनो बच्छो डी में अब इसमें किसका डिवाइड जाएगा 39304 लास्ट विम 4 है तो 2 का डिवाइड भी लगेगा इसमें 212 1 बच गया 2918 1 बच गया 2612 2510 22 जब 4 अगें 2 का डिवाइड लेगे हैं लास्ट विजित 2 है तो यह आपका उज़ेगा 2918 1 बच गया 2816 224 और 262 फिर 2 का डिवाइड लेगे इसमें लास्ट विजित 6 है तो 248 2918 212 236 अब हम इसमें 17 का डिवाइड कर देते हैं तो 17 का डिवाइड करेंगे तो बच्चों आपका आजएगा 17 टूजा आपका 34 और कितना बच गया फिर्टी फोर में 16 बच गया आपका 16 और यह आजएगा 8 और 9 ठीक है फिर 17 का डिवाइड देंगे 2434 ठीक है बच्चों तो यह दी पोर्शन कंप्रीट अब इपोर्शन पर आते हैं इपोर्शन में हमारे पास है 74088 टू का डिवाइड कर दो 236 टू 714 044 ठीक है अब अगें टू का डिवाइड कर दो तो यह आजएगा तुमों जाटू 286 और 522 फिर 2 का डिवाइड कर दो 2918 तू 244 तू 6 जा 12 और 212 अब यह आपका कितना हो गया इलेवन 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 3 का डिवाइड कर दो जाएगा तू और 9 अब फिर 3 का डिवाइड जाएगा इसमें तो इसमें एक प्रेड तो कंप्लीट लिए है एक प्रेड कंप्लीट लिए है एक प्रेड कंप्लीट है तो यह भी आपका पर्फेक्ट कूब होगा 174088 is perfect cube of किसका हो गया 76042 का तो यह 42 का आपका cube root परफेक्ट cube तो बच्चों यह हमारा question number 3rd complete यह assistant next question 4 लेते हैं 4 में बोला कि what is the smallest number वह छोटा number क्या होगा by which 2058 may be multiply to that the product is a perfect cube यहने कि इसके साथ multiply किया जाए तो यह number आपका क्या बन जाए perfect cube तो strength हम सबसे पहले इसके prime factor कर दे ओके 2058 तो इसमें 2 का divide चला जाएगा 2 का divide देंगे तो आपका चला जाएगा 10, 2 और 9 अब इसमें हम 3 का divide करते हैं तो 3, 3, 0, 9 और 3, 4, 0, 12 3, 3, 0, 9 फिर इसमें 7 का divide चला जाएगा 49, 49 में 7 का 7 time 7 में 7 का 1 time तो बच्चों हमारे पास चो factor आगे 2 into 3 into 7 into 7 into 7 तो हमारे पास एक ही pair है जो की 7 का तो 3 का pair बनने के लिए आपको 3 से 2 time multiply करना पड़ेगा और 2 का pair complete होने के लिए आपको 2 को 2 time multiply करना पड़ेगा that means इस number को हम 2 to 4 36 के साथ अगर multiply करते हैं तो 2058 आपका perfect cube बन जाएगा चीक है तो चलो हम इस statement को लिए देते हैं कि देरफोर वी जाएगा हैव तो मल्तिप्लाइ मल्तिप्लाइ लिटो इट इसको बाइ 36 तो मेक परफेक्ट क्यूँद तो यह हमारा question number 4 complete याशिश्टेंट नेक्स्ट कुशन 5 पे आते हैं 5 पे बोला है कि वोट इस दे स्मॉलिस्ट नमबर बाइवीच 6,912 मेटी डिवाइडेड यानि कि आपकी बाद आपको डिवाइडेड करना है और इससे पहले वाइवीच्ट में क्या था multiply तो यह नमबर आपका क्या बन जाए एक परफेक्ट क्यूब बन जाए ठीक है तो इस दे सबसे पहले हम इसके फैक्टर करते है नमबर है 6,912 ठीक है तो देको 2 का डिवाइड करते है तो 2,3 जा 6,2,4 जा 8 2,5 जा 10 और 6 फिल 2 का डिवाइड 1,7,2,8 फिल 2 का डिवाइड करेंगे तो 8,6,4 फिल 2 का डिवाइड 4,3,2 फिल 2 का डिवाइड लेग जाएगा 2,1,6 अगें 2 का तो आपका जाएगा 1,0,8 फिल 2 का डिवाइड 54 फिल 2 का डिवाइड 27 27 में 3 का 9 9 में 3 का 3 टाइम 3 में 3 का 1 ताइड तो हमारे पास जो पेर आगे बच्चो 1,2,3,4,5,6,7,8 1,2,3,4,5,6,7,8 और 3 1,2,3 अब एको यहां से हमारे पास जो पेर बन रहे हैं 1,2, और 3 यह 3 पेर कम्प्लीट है ठीक है? तो इसमें यह 2 इंटू 2 क्या है? एक्स्ट्रा है तो इसमें पर क्या करेंगा? अगर मालों कि इसमें हम 4 का डिवाइड इड दें यह आपका हट जाएगा? तो हमें बच्चो इसमें इस नमबर में अगर 4 का डिवाइड करदूं तो इसमें आपका डिवाइड क्या हो जाएगा? परफेक्ट इस क्यू पर जाएगा? ठीक है? तो हम इस स्टेट्मेंट को लिख देते हैं फोर के साथ हम डिवाइड करेंगे तो मेक परफेक्ट क्यू ओके बच्चो तो यह हमारा क्यूशन नमबर फाइड कंप्लेट नेक्स्ट क्यूशन सिक्स को लेते बच्चो सिक्स में भी हमें ऐसे इसमोलेस नमबर के साथ मल्टिप्लाई करना है ताकि 5400 एक परफेक्ट क्यूब बच्चो तो बच्चो सबसे पहले हम इसके टाइम फ्रेक्टर करते हैं ओके 5400 2 का डिवाइड करेंगे तो यह आपका रहना 2700 फिर 2 का डिवाइड 135 फिर 2 का डिवाइड 675 अब 3 का डिवाइड करते हैं 326 फिर 3 का डिवाइड चला जाएगा 7 और 5 फिर 3 का देंगे तो 25 5 का देंगे तो 5 तैंग फिर 5 में 1 तैंग तो मारे पास जो फेक्टर आएगे 2 इंटू 2 इंटू 2 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 5 इंटू 5 अब हमारे पास जो perfect pair है मचो एक तो यह आ गया और एक आपका यह आ इसमें हमें एक 5 और होता तो यह perfect cube बन जाता तो that means हमें एक 5 के साथ multiply करना पड़ेगा ताकि आपका यह number क्या बन जाए perfect cube so this cell have to multiply it by 5 to make perfect cube ओके तो यह हमारे question number 6 complete note it